नमस्कार दोस्तों, अक्सर आप सुनते रहते होंगे Insolvency and Bankruptcy Code के बारे में। काफी इंपॉर्टेंट रोल इसने प्ले किया है जब से 2016 से ये आया है वजूद में। उसके पहले भी हमारे पास इस तरह का मैकेनिज्म था, लेकिन उसका बहुत ज्यादा कोई इंपैक्ट नहीं हुआ था। लेकिन डेफिनेटली आप कह सकते हो IBC आने की वजह से कई सारी जो प्रॉब्लम्स हैं उसमें सुधार हुआ है, लेकिन अभी भी बहुत सारी ऐसी खामियां हैं जिसको देखते हुए भारत के द्वारा, मतलब भारत सरकार के द्वारा इसको रीराइट किया जा रहा है। मतलब इसमें कई सारे अब बदलाव की कोशिश की जा रही है, इसको लेकर जो कमिटीज वगैरह हैं वो चर्चा कर रही हैं। तो यहां पर हम इसी के बारे में देखेंगे कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है, अभी तक किस तरह का सक्सेस रहा, प्रॉब्लम क्या रहा, क्या बदलाव किया जाएगा, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर StudyIQ dot com visit कर सकते हैं, वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हो क्या रहा है, हम इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं। IBC Insolvency and Bankruptcy Code, मैं आपको आगे बताऊंगा इसका एग्जैक्ट मतलब क्या होता है। लेकिन इसने क्या किया है कि हमारे देश में जो क्रेडिट कल्चर है, जो कॉर्पोरेट रेस्क्यू है, उसमें काफी हद तक सुधार किया है। कहने का मतलब यह है कि अगर कोई कंपनी है, बिजनेस है, तो जाहिर सी बात है उसमें रिस्क होगा। ऐसा तो है नहीं कि 100% जितनी भी कंपनीज होती हैं, बिजनेस होते हैं, वो सक्सेस ही होंगी, 100% प्रॉफिट ही होगा, जरूरी थोड़ी है। अगर उन्होंने उधार लिया है तो हो सकता है बिजनेस को लॉस भी हो जाए। लेकिन लॉस के केस में क्या हमारे देश के अंदर ऐसा प्रोविजन है, ऐसे रूल्स हैं, क्या यहां पर आसानी से बिजनेस एग्जिस्ट, एग्जिट कर सकते हैं? क्योंकि आपने पढ़ा भी होगा कहीं ना कहीं 2-3 साल पहले, मुझे याद है, जो इकोनॉमिक सर्वे है उसके अंदर भी मेंशन किया गया था कि हमारे देश में कोई बिजनेस एंटर करना चाहे तो कर सकता है, लेकिन अगर वो एग्जिट करना चाहे तो बहुत मुश्किलें होती हैं, क्योंकि उसने कई जगह से उधार लिया है, उसको पेमेंट कैसे होगा, बिजनेस को कौन खरीदेगा। तो ये सारा जो मैकेनिज्म है उसमें काफी हद तक IBC ने सुधार लाने की कोशिश की है और इसी के अंदर यहां पर चेंजेस किए जा रहे हैं। जो टॉप ऑफिशियल्स हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री के, कॉर्पोरेट अफेयर्स मिनिस्ट्री के, इसके अलावा और भी कई सारे लोग यहां पर आपस में बैठ रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं कि क्या-क्या अमेंडमेंट किया जा सकता है। इसके बारे में मैं आपको और बताऊं, लेकिन ये insolvency and bankruptcy, I am sure कि कई लोगों को शायद अभी भी इसका जो एग्जैक्ट मतलब है ना कि डिफरेंस क्या होता है दोनों में, वो अभी नहीं पता होगा। देखो वैसे अगर आप देखोगे Insolvency and Bankruptcy, इसका मतलब लगभग सेम है। कैसे? कोई बिजनेस है, जैसे मैंने आपको बताया, अगर सपोज उसने 2 करोड़ रुपए उधार लिए तो यहां पर कई बैंकों से ले लिया, 2-4 बैंकों से ले लिया। इसके अलावा उस, उस बिजनेस को रॉ मटेरियल की जरूरत पड़ती है तो कई सारे सप्लायर से भी उसने उधार पर रॉ मटेरियल खरीद लिए, लेकिन वो बिजनेस अब डेट में चला गया है और वो बिजनेस उभर नहीं पा रहा है। जैसे कि पैंडेमिक के दौरान यहां पर लॉस में चले गए थे, उभर नहीं पा रहे हैं, तो अब वो बिजनेस क्लोज डाउन हो सकता है, मतलब कि वो उधार चुका नहीं पा रहा है, रिपे नहीं कर पा रहा है, तो उसको सिंपल टर्म्स में हम कहेंगे Insolvency. अब Insolvency कोई भी हो सकता है, इंडिविजुअल भी हो सकता है, कंपनी भी हो सकती है। जैसे आपने पर्सनल लोन लिया, बैंक से उधार लिया, आप भी नहीं पे कर पा रहे हो तो आप इंडिविजुअल हो गए, आपकी कंपनी नहीं कर रही है तो वो कंपनी के केस में आएगा। तो जब भी आप उधार चुका नहीं पा रहे हो उसको हम नॉर्मल कहेंगे Insolvency. लेकिन अगर वो पूरा मामला कोर्ट में चला गया और कोर्ट ने आपको इंसॉल्वेंट करार दे दिया, कोर्ट ने कह दिया कि हाँ ये कंपनी डूब गई है, ये ऐसा नहीं कर पाएगी, मतलब कोर्ट का ठप्पा लग गया आपके ऊपर, तो उस केस में लीगल टर्म में हम कहेंगे Bankruptcy।
आई होप कि अब जो डिफरेंस है वो आपको समझ में आ गया होगा। अब क्वेश्चन आता है कि अभी तक इसका परफॉर्मेंस कैसा रहा है, किस तरह का इंपैक्ट रहा है। सबसे पहले याद रखना, मई 2016 में ये एग्जिस्टेंस में आया था। पहले अगर आप देखोगे आने के पहले एक और मैकेनिज्म था जिसको कहा जाता था board for industrial and financial reconstruction. इसका भी लगभग यही काम था, लेकिन ये सक्सेस नहीं हुआ था। क्यों नहीं हुआ था? इसके अंदर बेसिकली अगर आप देखिए तो जो शेयर होल्डर्स हैं वो अब्यूज कर रहे थे। कहने का मतलब है कि मान के चलो आप और आपका कोई पार्टनर है, दो लोग मिलकर एक कंपनी चला रहे हो, मान के चलो, ठीक है, आपके ऊपर एक करोड़ रुपए का उधार है, आपकी कंपनी डूब गई, ठीक है, तो अब क्या है कि आपकी कंपनी का यहां पर डिसोल्यूशन किया जाएगा, आपके एसेट्स वगैरह बेचे जाएंगे, कोई होगा यहां पर खरीदेगा आपकी कंपनी को। तो पहले का इस तरह का मैकेनिज्म था, स्ट्रक्चर था कि आप बैक डोर के माध्यम से अपनी ही कंपनी को सस्ते दाम में खरीद लेते थे। आ रहा है समझ में? मतलब कि आप बैक डोर के माध्यम से यहां पर अपनी ही कंपनी यहां पर कम दाम पर, आपके ऊपर कर्ज कितने का है, एक करोड़ का है, आपने सिंपली बीस लाख रुपए देकर ये सबसे निपटारा कर लिया, ठीक है। तो ये जो ये जो प्रॉब्लम्स थी इसको कहीं ना कहीं लूप होल्स को बंद करने में IBC कामयाब रही है। और IBC के अंदर अगर आप देखिए तो बहुत सारे यहां पर इंस्टीट्यूशन बनाने की कोशिश की गई, जैसे Insolvency प्रोफेशनल्स हो गए, Insolvency प्रोफेशनल एजेंसीज हो गई, इंफॉर्मेशन यूटिलिटीज के बारे में आपने सुना होगा, ये सभी Insolvency एंड Bankruptcy Board आप सुने होंगे, राइट। तो ये सभी आपका IBC एक्ट के तहत ही आता है। तो ओवरऑल अगर आप देखिए तो इसने काफी अच्छा काम किया। जैसे कोई कंपनी डूब रही है तो उसके लिए कोई लेंडर मिल जाए, खरीदार मिल जाए, तो ये सब चीजों को अगर आप देखिए तो बहुत सारे सक्सेस मिले हैं कई सारे कंपनी में, लेकिन अब इसमें चेंज हो रहा है। तो अब क्वेश्चन ये आता है कि जब ये ठीक ठाक चल रहा था, अच्छा चल रहा था, इसमें प्रॉब्लम क्या हुई जिसकी वजह से अब यहां पर बदलाव हो रहा है। सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दूं कि कोई भी लॉ आता है, कानून आता है, आप ये मत सोचिएगा कि वो हंड्रेड परसेंट परफेक्ट है। जैसे कि आप संविधान देख लो, संविधान अपने आप में हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं है। जब ये आया था 1947, 1949 में वजूद में आया, और तो उसके बाद आप देखिए बहुत सारे अमेंडमेंट किए गए हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि कोई भी चीज विश्व के अंदर परफेक्ट नहीं होती है, समय समय पर बदलाव करना होता है। तो सेम उसी प्रकार से आपको IBC को भी देखना होगा कि जब आया था तो अच्छी बात है, तारीफ हो रही थी, लेकिन समय समय पर इसमें कई सारे बदलाव भी किए गए हैं और उसमें से अब यहां पर एक काफी बड़े चेंजेस किए जा रहे हैं। जैसे कि एक प्रॉब्लम यहां पर यह बताया गया है कि अभी भी कई सारे ऐसे केसेस पेंडिंग हैं जो कि रेस्क्यू नहीं हो पाए हैं। मतलब कि IBC क्या है बेसिकली, IBC का सिंपल अर्थ यही है कि कोई कंपनी डूब जा रही है, इसको उसका प्रॉपर रेजोल्यूशन होना चाहिए कि उसके जो क्रेडिटर्स हैं उनका उनका बकाया मिल जाए, कोई कोई तीसरा प्लेयर आ जाए जो उस कंपनी को खरीद ले, नहीं खरीद पा रहा है कोई बात नहीं, उसके एसेट को बेच दिया जाए। मतलब ओवरऑल जो कंपनी डूब रही है उसको प्रॉपर तरीके से एंड करो, बस ये ये मेन चीज होना चाहिए। IBC का वही काम है। तो यहां पर अभी भी लार्ज ऐसे कंपनीज हैं जो कि रेस्क्यू नहीं हो पाए हैं, बहुत ज्यादा डिले हो रहा है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो IBC के अंदर क्लियरली लिखा हुआ है कि मैक्सिमम 270 डेज में 270 डेज में पूरा जो वर्क है वो कंप्लीट हो जाना चाहिए। लेकिन अभी भी आप देखिए 3/4 ऑफ 1682 ऑनगोइंग केसेस, उनका डेट ऑलरेडी 270 डेज से पार हो चुका है। आप यहां पर देख सकते हो 75% केसेस ऐसे हैं जो कि मोर देन 270 डेज से डिले हो चुके हैं। ठीक है, तो इससे साफ पता चलता है कि अभी भी IBC के अंदर हमें बहुत सारे सुधार करने हैं और इसीलिए यहां पर सुधार करने की कोशिश की जा रही है। अब देखिए पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी आपने सुना होगा, तो एक कमेटी है जिसको लेड किया जा रहा है बाय जयंत सिन्हा जी के द्वारा, और अगस्त में यहां पर उन्होंने यह कहा था कि अक्सर ये देखने को मिला है जो लेंडर्स हैं उनको काफी स्टीप हेयर कट लेना पड़ता है। अब इसका मतलब समझो, स्टीप हेयर कट का मतलब क्या है। सपोज जैसा मैंने आपको बताया कि आपकी कोई कंपनी है और आपकी कंपनी ने एसबीआई से, ठीक है, एसबीआई मान लो 1 करोड़ रुपए आपने उधार लिया था, तो आपकी कंपनी अब रिपे नहीं कर पा रही है। रिपे नहीं कर पा रही है मतलब कि कोई अब आपकी कंपनी का डिसोल्यूशन होगा, एसबीआई क्या कहेगी, मुझे तो 1 करोड़ रुपए चाहिए, लेकिन अब कंपनी के पास है ही नहीं तो आ नहीं पाएगा। तो उस केस में क्या होता है कि ये कंपनी डिसोल्यूशन में जाती है। तो यहां पर IBC के तहत देखा जाता है कि कोई ऐसा लेंडर है, कोई, कोई यहां पर ऐसा बायर है जो आपकी कंपनी को खरीद ले, ठीक है। तो इस केस में कई बार देखा गया है कि एसबीआई को यहां पर जब 1 करोड़ रुपए मिलने चाहिए थे, उस केस में मान लो सिर्फ 20 लाख रुपए मिल रहे हैं। इसका मतलब हुआ स्टीप हेयर कट, मतलब एसबीआई एटलीस्ट एक्सपेक्ट कर सकती है कि यार चलो 1 करोड़ नहीं मिल रहे हैं, मतलब कम से कम मुझे 80 लाख तो मिल जाए, कम से कम 60 लाख तो मिल जाए। लेकिन यहां हो क्या रहा है कि जिस तरह का रेजोल्यूशन हो रहा है उसमें यह देखने को मिला है कि एसबीआई को सिर्फ 20 लाख रुपए मिले, 30 लाख रुपए मिले, मतलब ये बहुत ज्यादा कट हो गया ना, एक प्रकार से एसबीआई को लॉस हो गया। तो ये सारी चीजें जो देखने को मिली हैं, इसीलिए जयंत सिन्हा की कमेटी ने कहा कि हमें इसके अंदर रिव्यू करने की आवश्यकता है। अब यहां पर क्वेश्चन आता है कि कौन से स्टेज पर ये IBC है, मतलब कि क्या रिव्यू चल रहा है इस समय, कब तक ये हो जाएगा। तो देखिए यहां पर बताया जा रहा है कि insolvency and bankruptcy board of India हो गया, ठीक है, इसके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, दो कंसल्टेटिव कमिटीज हो गई ऑन कंपनीज लॉ, ये सभी आपस में वर्क कर रहे हैं ताकि इसमें क्या-क्या बदलाव किए जा सकते हैं। और बताया जा रहा है कि जो बजट सेशन आने वाला है पार्लियामेंट का, उसमें यहां पर बिल पेश किया जाएगा उसके अमेंडमेंट के लिए। और यहां पर ऑलरेडी मैं बता दूं पिछले 4-5 साल से कई सारी चीजों में बदलाव किया गया है। लेकिन एक और क्वेश्चन यहां पर यह आता है कि हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि किस तरह की चीजें बदलाव होगा। देखो सबसे पहला तो मैंने आपको बताया, एक सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न यह है कि जो लार्ज हेयर कट हो रहा है, मतलब एसबीआई को जो मिलना था ना 1 करोड़ रुपए, तो ये जो इतना कम रुपए मिल रहा है, 20 लाख मिल गया, 30 लाख मिल गया, इसमें कैसे सुधार हुआ जाए। तो इसको लेकर हो सकता है कुछ चेंजेस किए जाएंगे, अमेंडमेंट किया जाएगा कि जो लेंडर है जिसके पास पैसा आना है उसको एटलीस्ट इतना तो मिलना चाहिए। तो एक तो ये है यहां पर। दूसरा यह है कि कोई कंपनी अगर डूब रही है तो उसको डिले हो जा रहा है ट्रिब्यूनल में आने तक, ठीक है। अब मैंने आपको पहले ही बोला कोई भी केस अगर IBC ट्रिब्यूनल तक पहुंच गया तो उसको 270 डेज में खत्म करना है उस केस को। लेकिन क्या हो रहा है कि वो कंपनी डूबने के कई दिन लग जा रहे हैं, बहुत टाइम लग जा रहा है कि वो कंपनी तब तक ट्रिब्यूनल तक पहुंचे। तो जल्द से जल्द उस कंपनी को वहां तक लाया जाए ताकि उसके ऊपर जो कार्रवाई है वो स्टार्ट हो सके। तो इसमें डिले को थोड़ा सा कम करने की कोशिश की जाएगी। और तीसरा यहां पर यह बताया जा रहा है कि ऑटोमेटिक एडमिशन ऑफ बैंक्रप्सी।
पिटिशन, मतलब कि कोई कंपनी डूब रही है उसको ऑटोमेटिकली शामिल हो जाए, ऐसा कोई मैकेनिज्म लाया जाएगा इस नए अमेंडमेंट के तहत, ठीक है। और फाइनली कंक्लूजन में हम क्या कह सकते हैं, फ्यूचर क्या है इसका? देखिए फ्यूचर इसमें यही है कि समय समय पर इसमें बदलाव होते रहेंगे। जैसे कि एक, एक पहले हुआ था कि 1 लाख रुपए तक का डिफॉल्ट थ्रेशोल्ड लगा दिया गया था, कोई, कोई कंपनी का लॉस हो रहा है 1 लाख का तो यहाँ पर तुरंत वो IBC के अंदर आ जाएगी, ठीक है। अब इससे हो क्या रहा था, पेंडेमिक के दौरान बहुत सारी कंपनीज हैं जिसका 5 लाख का डिफॉल्ट हो गया, 10 लाख का हो गया। अगर आप वैसे करते तो बहुत सारी कंपनीज को IBC के अंदर भेजना पड़ता, मतलब कि सारी कंपनीज को डूबा हुआ घोषित करना पड़ता। तो इसको थ्रेशोल्ड को बढ़ाकर फिर सरकार ने 1 करोड़ कर दिया। तो बेसिकली फ्यूचर यही है कि समय समय पर यहाँ पर जब भी आवश्यकता पड़ेगी ब्रिज, यहाँ पर गैप्स को ब्रिज करने के लिए जो चीजें हैं वो यहाँ पर किया जाएगा। इनफैक्ट अगर आप देखो 2015 का ये आंकड़ा है वैसे तो, जैसे कि भारत में करीब 4.3 इयर्स लग जाते थे रिजॉल्व करने के, Insolvency रिजॉल्व करने के लिए टाइमिंग। बाकी आप देश में देखिए पाकिस्तान का और नीचे था। अभी भी आप देखोगे तो कोई बहुत सुधार नहीं है, लेकिन ये सारे जो बदलाव किए गए हैं इससे हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि फर्दर जो बिजनेस एनवायरनमेंट है भारत में वो अच्छा होगा। I hope कि इस वीडियो में आपको बहुत सारी चीजें जानने को मिली होंगी, समझ में आया होगा। तो यही था आपका। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो कि जो 2016 में IBC आया था, Insolvency एंड Bankruptcy Code, उसके कई सारे ऑब्जेक्टिव थे, इन चार में से वो कौन सा ऑब्जेक्टिव नहीं है वो आपको यहां पर बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ UPSC या फिर किसी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.